नमस्कार दोस्तों, सितंबर 2021 यूरोपियन यूनियन के अंदर एक कानून प्रपोज किया गया, हालांकि इस कानून को पास नहीं किया गया था, जिसके तहत ये कहा गया कि यूरोपियन यूनियन के अंदर जितने भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस हैं, चाहे वो लैपटॉप हो, चाहे वो टैबलेट हो, चाहे वो मोबाइल फोन हो, चाहे वो कैमरा हो, उन सबके लिए एक universal charger होना चाहिए, अलग-अलग चार्जर फैसिलिटीज ना हो। पर उस समय पर ये कानून पास इसलिए नहीं किया गया क्योंकि ये कहा गया कि कंपनियां खुद से एक universal charger की तरफ आगे बढ़े। हालांकि कंपनियों ने इस चीज को इंप्लीमेंट किया नहीं, जिसके बाद में यूरोपियन यूनियन के अंदर एक कानून पारित कर दिया गया है और अब यूरोपियन यूनियन के अंदर एक सिंगल चार्जर चलेगा। अब हम लोग इसके लिए क्यों पढ़ रहे हैं, यूपीएससी पॉइंट ऑफ व्यू से कि ये क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यूरोपियन यूनियन कोई छोटी मोटी जगह नहीं है, लगभग 27 अलग अलग देश हैं जहां पर 450 मिलियन से ज्यादा लोग रहते हैं। अगर वहां पर single charger यूज होगा तो उसका इंपैक्ट पूरे वर्ल्ड के ऊपर पड़ेगा, क्योंकि कोई कंपनी यूरोपियन यूनियन के लिए अलग चार्जर और पूरे वर्ल्ड के लिए अलग चार्जर नहीं बनाएगी। ऐसी कंडीशन के अंदर universal charger पूरे वर्ल्ड के अंदर धीरे धीरे करके इंप्लीमेंट होने लगेगा, ऐसा कई सारे एक्सपर्ट का कहना है। तो दोस्तों ये सारी चीजें कैसे होगी और इन सारी चीजों की वजह से एप्पल के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ेगा उनको समझेंगे, बट उसके पहले आप लोग मेरे साथ में S R C ten Telegram group के ऊपर जुड़ सकते हो। क्लास की अपडेट पीपीटी पीडीएफ आपको हमें मिल जाती है। इसके अलावा रोज सुबह 8 बजे द हिंदू एनालिसिस की क्लास मेरे द्वारा pathfinder चैनल के ऊपर ली जाती है। कोशिश क्या करो कि इस चैनल के ऊपर लाइव जुड़ो। इसके अलावा अगर आप लोग Unacademy के ऊपर सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो और कोड यूज करते हो एस आर सी टेन, तो आप लोगों को 20% तक का डायरेक्ट डिस्काउंट मिलेगा। अब दोस्तों समझने की कोशिश करते हैं किस प्रकार की चार्जिंग पिन अभी हम लोगों के पास में मार्केट में अवेलेबल है। एक होती है USB B type charging cable, एक होती है USB C type charging cable जो आजकल एंड्रॉइड फोन के अंदर आती है, एक होती है माइक्रो USB जो पहले आती थी वो बी वी टाइप की जैसे कहते हैं हम लोग, और लाइटनिंग USB जो कि आईफोन वगैरह के अंदर लगती है इस तरीके की, ठीक है। ये अलग-अलग प्रकार की USB केबल हम लोगों के पास है मार्केट के अंदर अवेलेबल है और कई सारे फोन और इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस के अंदर ये अलग-अलग प्रकार की चार्जिंग केबल जो है वो यूज आती है। USB B टाइप केबल जो है वो काफी फेमस है लैपटॉप वगैरह के लिए। रिसेंटली यूरोपियन यूनियन की पार्लियामेंट ने एक नया कानून पारित किया है, जिसके बाद ये कहा गया है कि जितने भी smartphone है, टैबलेट है और कैमरा है, उनके लिए सी टाइप केबल यूज होगी और 2024 तक जितनी भी कंपनियां हैं वो इस सी टाइप का प्रयोग करना शुरू कर दे अपने मोबाइल फोन, टैबलेट और कैमरा के अंदर। सेकंड फेज शुरू होगा 2024 के बाद और 2026 तक जितने भी लैपटॉप्स हैं उनके अंदर भी सी टाइप केबल का ही प्रयोग हो चार्जिंग के लिए। उसके बाद में फिर क्या किया जाएगा, उसके बाद में ये किया जाएगा कि एक कस्टमर को ऑप्शन दिया जाएगा, क्योंकि अब कस्टमर के पास में मोबाइल, लैपटॉप, कैमरा इन सारी चीजों के लिए already C type charger available है। अगर उसके पास में घर में सी टाइप चार्जर अवेलेबल है, 3-4 सी टाइप चार्जर हो चुके हैं, तो अभी क्या होता है कि मोबाइल फोन या लैपटॉप वगैरह के साथ में चार्जर आता ही और आपको लेना ही होता है।
पर यहाँ पर आप लोगों को ऑप्शन दिया जाएगा, कस्टमर को ऑप्शन दिया जाएगा कि वो चार्जर खरीदना चाहता है या वो चार्जर नहीं खरीदना चाहता है। अगर वो चार्जर नहीं खरीदे अपने सिस्टम के साथ में तो उसको प्राइस कम पड़ेगी, अगर वो खरीद लेता है तो उसको प्राइस ज्यादा पड़ेगी। तो वहां पर कॉस्ट वगैरह की बचत भी हो जाएगी अगर वो चार्जर को नहीं खरीदता है तो। पर ये सारी चीजें क्यों की जा रही है? सबसे पहले तो USB C type cable जो है वो काफी ज्यादा अच्छी है, क्योंकि इससे 100 वॉट तक की चार्जिंग फैसिलिटी हो सकती है, साथ में 40 जीबी पर सेकंड तक डाटा जो है वो ट्रांसफर हो सकता है, जिसके कारण से यूरोपियन यूनियन का विजन बहुत सिंपल है कि यूरोपियन यूनियन के अंदर जितने ही मोबाइल फोन है, टैबलेट है, डिजिटल कैमरा है, हेडफोन है, हेडसेट है, पोर्टेबल स्पीकर्स है, हैंडसेट्स हैं, इन सब के अंदर एक ही प्रकार के चार्जर का प्रयोग किया जाए, that is a C type charger. पर इसको करने से होगा क्या? मतलब केवल इसलिए कि थोड़े बहुत पैसे बच जाएंगे? नहीं, इसके पीछे एक बड़ा विजन है। इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट, आज पूरे विश्व के अंदर लगभग 50 मिलियन मैट्रिक टन तक का इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट हर साल जनरेट होता है। हर एक व्यक्ति पर कैपिटा 7 किलो तक का इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट जनरेट करता है। और ये इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट इतना है कि ग्रेट वॉल ऑफ चाइना को आउटवे कर जाए। ग्रेट वॉल ऑफ चाइना वो है जो अभी तक का सबसे भारी चीज ह्यूमन ने बनाई है, उससे भी भारी मात्रा में इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट पूरे विश्व के अंदर जनरेट हो रहा है, जिसके कारण से काफी सारी प्रॉब्लम हो रही है। ऐसी कंडीशन के अंदर इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट को कंट्रोल करना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि आने वाले समय में ये इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट और ज्यादा बढ़ेंगे, क्योंकि जिस तरीके से हम लोग डिजिटलाइजेशन की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, ऐसी कंडीशन में लैपटॉप का खराब होना, मोबाइल फोन का खराब होना, नए सिस्टम का आना तो पुराने सामान को फेंक देना, उसकी वजह से इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट जो है वो और ज्यादा बढ़ते चले जाएंगे आने वाले समय में। अब जो ये इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट पूरे विश्व के अंदर जनरेट होना है, इसके अंदर से मैक्सिमम इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट छुटके पुटके सामान के हैं। ऐसा नहीं कि बड़े-बड़े लैपटॉप वगैरह, बड़े-बड़े कंप्यूटर सिस्टम है, बल्कि छोटे मोटे इक्विपमेंट जैसे चार्जर है, हेडसेट है, ईयरफोन्स हैं, इनके वेस्ट ज्यादा है पूरे विश्व में। ऐसी कंडीशन के अंदर जब एक चार्जर का प्रयोग किया जाएगा और कंज्यूमर को ऑप्शन दिया जाएगा कि आपको चार्जर खरीदना है कि नहीं खरीदना है, तो उससे इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट कम होगा। कैसे कम होगा? आप खुद सोचो कि आज आपके पास में एक लैपटॉप रखा है, हो सकता है फोन भी हो, आपकी मम्मी पापा के पास में भी हो, और घर के अंदर ऐसे कई सारे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस हो। हो सकता है ईयरफोन हो, उसके साथ में एक अलग चार्जर आया हो, और आपके हेडफोन के साथ में एक अलग चार्जर आया हो, स्पीकर के साथ में अलग चार्जर आया हो, ट्रिमर के साथ में अलग चार्जर आया हो। जब ये अलग-अलग चार्जर आते हैं अलग-अलग प्रकार के हेडसेट के साथ में, तो वो चार्जर पड़े रहते हैं, बस एक चार्जर का प्रयोग आता है। जो पड़े हुए चार्जर हैं वो इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट बन जाते हैं। तो यहाँ पर क्या किया जा रहा है, लोगों को ऑप्शन दिया जा रहा है कि आपको चार्जर लेना है कि नहीं लेना। अगर आपको चार्जर नहीं लेना तो आपका सामान जो है वो सस्ते में मिल जाएगा। ऐसी कंडीशन में इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट जो है वो कम होगा। दूसरी तरफ कि लोगों का खर्चा कम हो जाएगा क्योंकि पैसे कम लगेंगे ना। थर्ड थिंग, कई बार आप लोगों के साथ में ये हुआ होगा कि आपके मोबाइल के अंदर चार्जिंग कम है और आप किसी मार्केट के अंदर गए हो, बाहर गए हो, और आप फिर दुकानदार के पास में जाते हो कि भैया ये वाला चार्जर होगा क्या? दुकानदार बोलता है कि नहीं ये वाला तो नहीं, ये वाला है। फिर आप ऐसे सर खुजाने लगते हो और बोलते हो ठीक है दूसरे के पास जाना पड़ेगा, और फिर आप दूसरे के पास जाते हो और आपको अपने जो चार्जर है ना वो मिलना बहुत मुश्किल होता है। अगर आप सी टाइप ढूंढ रहे हो ना, सी टाइप को कहीं नहीं मिलेगा। अगर आपको माइक्रो USB ढूंढ रहे हो ना तो माइक्रो USB कहीं नहीं मिलेगा। और अगर आपके पास में इंडिया जैसी कंट्री के अंदर अगर आईफोन है तो फिर तो भूल ही जाओ कि आपको चार्जर मिलेगा भी। ऐसी कंडीशन में आपको बार बार चार्जर जो अपने साथ में लेके चलना पड़ेगा, कन्वीनियंस ही नहीं है। ऐसी कंडीशन के अंदर अगर एक चार्जर होगा तो हर जगह पे, हर दुकान के अंदर वो चार्जर मिल जाएगा, हर घर के अंदर वो चार्जर मिल जाएगा, तो अपना चार्जर जो है वो लेके चलने की जरूरत नहीं पड़ेगी। कन्वीनियंस। थर्ड थिंग कि इसकी वजह से 200 मिलियन यूरो तक बच सकेंगे यूरोपियन यूनियन के अंदर। इतना ही नहीं, इसकी वजह से ग्रीन हाउस गैस भी कम हो जाएगी। ग्रीन हाउस गैस क्यों कम हो जाएगी? देखो यार, जब भी हम लोग मोबाइल को चार्ज करते हैं उसकी वजह से कई सारी ग्रीन हाउस गैसेस निकलती हैं, पर सी टाइप यानी कि USB -C केबल के अंदर ये ग्रीन हाउस गैसेस का अमाउंट काफी कम है, जिसके कारण से अगर हम लोग USB C टाइप केबल केवल यूरोपियन यूनियन के अंदर ही इंप्लीमेंट करते हैं तो 13 मेगाटन प्रति साल का हम लोग ग्रीन हाउस गैस को कम कर सकते हैं। ये 11 लाख व्हीकल के द्वारा निकाली गई ग्रीन हाउस गैसेस के बराबर है। तो वो चीज हम लोग कर सकते हैं, और अगर इसको पूरे वर्ल्ड के अंदर इंप्लीमेंट किया जाए तो काफी ज्यादा अच्छे इफेक्ट जो है वो हम लोगों को देखने को मिल सकते हैं। पर वहीं एप्पल वगैरह को इसकी वजह से प्रॉब्लम है। एप्पल को क्यों प्रॉब्लम है? क्योंकि एप्पल ने अपने आईपैड और लैपटॉप के अंदर तो USB C type charging port दिया हुआ है, पर एप्पल का जो आईफोन आता है, एप्पल का जो वो एयरपोर्ट्स आते हैं और दूसरे जितने भी डिवाइस आते हैं उसके अंदर लाइटनिंग पोर्ट दिया हुआ है। ठीक है, वो मैंने आपको बताया था ना इस तरीके की पिन वाला, वो लाइटनिंग पोर्ट है। अब अगर एप्पल शिफ्ट करता है सी टाइप के ऊपर, क्योंकि कानून पास हो गया है, तो ऐसी कंडीशन में एप्पल को यूरोपियन यूनियन के लिए एक अलग प्रकार की चार्जिंग पोर्ट देनी पड़ेगी और पूरे वर्ल्ड के लिए एक अलग प्रकार की, जिसके कारण से नुकसान होगा। अगर एप्पल ये करता है कि पूरे वर्ल्ड के लिए एक ही प्रकार का एप्पल फोन बना, बनाए और एक ही प्रकार की पिन दे, दैट इज सी टाइप, तो ऑलरेडी एप्पल जो मार्केट के अंदर है उनके अंदर जो चार्जर है वो लाइटनिंग पोर्ट है। ऐसी कंडीशन के अंदर लाइटनिंग पोर्ट को लगातार बनाना पड़ेगा along with the C type. और कब तक बनाना पड़ेगा, क्योंकि एप्पल की क्वालिटी बहुत अच्छी आती है। अगर आप भारत के मार्केट में देखोगे ना तो अभी भी आईफोन 5 और आईफोन 6, आईफोन 6s, आईफोन 7 ये अभी भी चल रहे हैं, जबकि वो काफी पुराने फोन है, लगभग 5 6 7 8 10 साल हो चुके हैं, पर वो अभी भी चल रहे हैं क्योंकि इनकी क्वालिटी काफी अच्छी होती है, स्क्रीन जल्दी फूटती नहीं है। ऐसी कंडीशन के अंदर जो ऑलरेडी यूजर्स हैं एप्पल के, जिन्होंने काफी महँगे दामों के अंदर ये फोन खरीदा है, उनके लिए इसको वापस से वो चार्जिंग पिन जो है वो बनानी पड़ेगी, लाइटनिंग पोर्ट की जो पिन्स हैं वो बनानी पड़ेगी, जिसके कारण से एप्पल को नुकसान होगा। ठीक है, जिसके कारण से एप्पल ने यहाँ पर कंसर्न शो किया है इस लॉ के ऊपर, जिसके अंदर एप्पल का कहना यह है कि ये टेक्नोलॉजी और इनोवेशन को रोकता है ये कानून। क्यों?
इसके पीछे एक सिंपल सा रीजन है कि कभी अगर आप एंड्रॉइड फोन को ही देखो तो पहले यूनिवर्सल रूप से एक प्रकार की चार्जिंग पिन यूज होती थी जो कि माइक्रो USB थी। फिर धीरे धीरे करके हमको लगा सी टाइप ज्यादा बेटर है क्योंकि वो जल्दी खराब नहीं होती, वो जल्दी चार्ज कर देती है। जिस तरीके से चार्जिंग फैसिलिटी का डेवलपमेंट हुआ तो हम सी टाइप के ऊपर आ गए। क्यों? क्योंकि इनोवेशन हुआ। पर अगर हम लोग सी टाइप को कानूनी रूप से फिक्स कर देंगे तो फिर कोई और नई प्रकार की पिन नहीं आ पाएगी, कोई नए प्रकार का डेवलपमेंट नहीं आ पाएगा जो बेहतर चार्जिंग फैसिलिटी दे सके। तो हम लोगों को ये इशू जो है वो इस कानून के अंदर देखने को मिल रहा है। पर इसका आंसर दूसरे विश्व के ऊपर क्या पड़ सकता है? ब्रुसेल इफेक्ट हो सकता है। साढ़े चार सौ मिलियन लोग यूरोपियन यूनियन के अंदर रहते हैं, सत्ताईस अलग अलग कंट्रियां हैं और यहाँ पर अगर एक universal charger बनेगा तो कोई भी कंपनी दूसरे देशों के लिए अलग से चार्जर नहीं बनाएगी और सेम ही प्रकार की चार्जिंग पिन जो है वो आने लगेगी, charging port आने लगेगा, जिसके कारण से पूरे विश्व के अंदर हर एक प्रकार के मोबाइल, लैपटॉप, कैमरा, इन सब के अंदर एक प्रकार की charging port that is USB C type cable का प्रयोग होने लगेगा। इवन भारत के union ministry of consumer affair द्वारा इंडस्ट्रियल प्लेयर और दूसरे स्टेक होल्डर्स को बुलाया गया और कहा गया कि क्यों ना हम लोग भी ऐसा कुछ प्लान करें कि एक ही केबल हो सारे चार्जिंग डिवाइस की। इवन भारत के प्रधानमंत्री द्वारा life style for the environment कहा गया था सीओपी 26 की मीटिंग के अंदर। तो उस चीज को इंप्लीमेंट करने के लिए ये चीज काफी ज्यादा अच्छी हो सकती है। तो हो सकता है आने वाले समय में इंडिया के अंदर भी इसी तरीके का कोई कानून आए। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही रखते हैं। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक करो, लेक्चर बहुत अच्छा लगा हो तो एस आर सी टेन कमेंट करो। अगर आप लोगों को Unacademy के ऊपर सब्सक्रिप्शन लेना है तो आप लोग कोड यूज कर सकते हो दोस्तों एस आर सी टेन, जिसके बाद में आप लोगों को मेरे द्वारा पर्सनली वन ऑन वन में इंटर्नशिप मिलेगी। तो जाओ सब्सक्राइब करो, एस आर सी टेन कोड का प्रयोग करो। चौदह अक्टूबर तक एक बहुत अच्छा ऑफर अवेलेबल है, जहां पर अगर आप Unacademy के सब्सक्रिप्शन लेके एस आर सी टेन कोड का यूज करते हो तो आपको बीस प्रतिशत तक का डिस्काउंट मिलने वाला है। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।